The great Indian Kapil show में एक एपिसोड के लिए कपिल शर्मा ले रहे करोड़ों की रकम। सुमोना से लेकर अर्चना पूरण सिंह तक बाकी स्टारकास्ट की फ़ीस उड़ा देगी आपके होश। नंबर सात, चंदन प्रभाकर। चंदन प्रभाकर न सिर्फ़ द kapil sharma show के पुराने कलाकारों में से एक हैं, बल्कि कॉमेडियन कपिल शर्मा के बहुत पुराने दोस्त भी हैं। हालाँकि चंदन kapil sharma show के इस सीज़न में नज़र नहीं आ रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो फ़ीस को लेकर ही कपिल शर्मा और चंदन प्रभाकर के बीच कुछ अनबन हुई थी। उसके बाद से वह शो में नज़र नहीं आ रहे हैं। चंदन प्रभाकर इससे पहले शो के एक एपिसोड के लिए सात लाख रुपए की फ़ीस लेते थे। ऐसे में महीने भर में वह शो से छप्पन लाख रुपए की कमाई करते थे। नंबर छह, सुमोना चक्रवर्ती। सुमोना चक्रवर्ती द kapil sharma show में कपिल शर्मा की पत्नी के किरदार में नज़र आती है। सुमोना भी इस शो के पुराने कलाकारों में से एक हैं। सुमोना चक्रवर्ती एक एपिसोड के लिए पाँच लाख रुपए वसूलती हैं। सुमोना थोड़ी सी देर के लिए स्क्रीन पर आती है और महीने भर में चालीस लाख रुपए की कमाई कर लेती है। नंबर पाँच, कीकू शारदा। कीकू शारदा दी kapil sharma show में पलक, लच्छा, बच्चन सिंह, गुड़िया लॉन्ड्री वाली के रोल में नज़र आते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार कीकू शारदा प्रति एपिसोड सात लाख रुपए की फ़ीस लेते हैं। ऐसे में कीकू शारदा एक महीने में छप्पन लाख रुपए की कमाई करते हैं। नंबर चार, अर्चना पूरन सिंह। द kapil sharma show की जज। अर्चना पूरन सिंह भी कमाई के मामले में किसी से पीछे नहीं है। जज की कुर्सी पर बैठकर कपिल शर्मा के जोक्स पर जमकर ठहाके लगाने के लिए अर्चना पूरन सिंह प्रति एपिसोड दस लाख रुपए की फ़ीस लेती हैं। ऐसे में महीने भर में अर्चना पूरन सिंह अस्सी लाख रुपए कमा लेती हैं। नंबर तीन, Krishna Abhishek. Bollywood actor Krishna Abhishek the kapil sharma show में आने वाले मेहमानों को एंटरटेन करने का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं। फ़िलहाल वह kapil sharma show के इस सीज़न में नज़र नहीं आ रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो कृष्णा अभिषेक के साथ कपिल शर्मा के पैसों को लेकर ही कोई विवाद हुआ है, जिसके कृष्णा अभिषेक ने शो छोड़ दिया था। इससे पहले कृष्णा अभिषेक एक एपिसोड के लिए 12 लाख रुपए की फ़ीस लेते थे। ऐसे में वह महीने भर में इस शो से छियानवे लाख रुपए की कमाई कर लेते थे। नंबर दो, सुनील ग्रोवर। फ़ेमस कॉमेडियन और एक्टर सुनील ग्रोवर की the great Indian Kapil show में शानदार वापसी हो गई है। सात साल के बाद सुनील और कपिल एक साथ स्क्रीन शेयर करते हुए नज़र आए हैं। शो में उनकी फ़ीस की बात करें तो इस शो के लिए सुनील ग्रोवर भी कपिल शर्मा से पीछे नहीं है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सुनील ग्रोवर ने एक एपिसोड के लिए करीब 25 लाख रुपए की फ़ीस चार्ज की है। नंबर एक, कपिल शर्मा। अब बात करते हैं कॉमेडी किंग कपिल शर्मा की, जो कि अपने शो और टीम के साथ शानदार वापसी कर चुके हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कपिल शर्मा ने the great Indian Kapil show के लिए मोटी फ़ीस चार्ज की है। उनकी फ़ीस ने बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान को भी पीछे छोड़ दिया है। Comedy nights with kapil sharma से शुरुआत करने वाले कपिल शर्मा अब टीवी पर सबसे ज़्यादा फ़ीस लेने वाले कॉमेडियन किंग बन चुके हैं। रिपोर्ट के मुताबिक कपिल ने शो के सिर्फ़ पाँच एपिसोड के लिए ही 26 करोड़ रुपए की रकम वसूली है। इसके पहले कपिल शर्मा एक एपिसोड को होस्ट करने के लिए करीब 50 लाख रुपए की फ़ीस लेते थे।
तो दोस्तों, आपको kapil sharma show कैसा लगता है? अपने कमेंट के जरिए जरूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी ऐसे ही इंटरेस्टिंग खबरों के लिए बने रहिए हमारे फेसबुक पेज पर।